आजकल रामलला की नगरी अयोध्या चर्चाओं में बनी हुई है। अयोध्या को लेकर चर्चाएं गर्म हैं। इतना ही नहीं, अयोध्या को लेकर राजनीति भी गर्मा गई है। आपको बता दें कि अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होनी है, जिसकी तैयारियां तेजी से चल रही हैं। देश की तमाम मशहूर हस्तियों को राम मंदिर के इस कार्यक्रम में शामिल होने का न्योता दिया जा रहा है। साथ ही हजारों की तादाद में साधु संत भी पहुंचने वाले हैं। लेकिन इस बीच नीतीश की पार्टी जेडीयू के सांसद कौशलेंद्र कुमार ने विवादित बयान दे दिया है और राम मंदिर समारोह के लिए भेजे जा रहे निमंत्रण पर सवाल खड़े कर दिए हैं और कहा है कि क्या किसी के बेटे का ब्याह है या फिर किसी के पिताजी का श्राद्ध है जो न्योता भेजा जा रहा है। एक कार्यक्रम में पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि क्या किसी के बेटे का ब्याह है जो निमंत्रण दिया जा रहा है, निमंत्रण की क्या जरूरत है, न्योता नहीं देंगे तो क्या हम अयोध्या नहीं जाएंगे, अयोध्या जाइए, न्योता की क्या जरूरत है, वो न्योता दे क्यों रहे हैं, किसी के पिताजी का श्राद्ध है या फिर किसी के बेटे का ब्याह है जो न्योता भेजा जा रहा है, बेवकूफ आदमी है क्या जो न्योता दे रहे हैं, अयोध्या सबका है, अगर वो अयोध्या को कब्जे में लेना चाह रहे हैं तो उनका उनकी थोड़ी भी नहीं चलेगी। इससे पहले बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के भी उस बयान पर बीजेपी ने हमला बोला था, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर आपका पैर कट जाए, आप बीमार हो जाएं तो कहाँ जाएंगे, मंदिर या अस्पताल, भूख लगेगी तो मंदिर जाने से पेट भरेगा। तेजस्वी यादव के इस बयान से बीजेपी भड़क उठी थी और तेजस्वी पर तुष्टिकरण की राजनीति का आरोप लगाया था। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रभाकर कुमार मिश्रा ने आरोप लगाया है कि गोमाता का चारा खाने वाले भक्ति भाव कैसे समझेंगे, ऐसे लोगों को सनातन का महत्व जानने के लिए अध्ययन करना चाहिए। ऐसे में आपको क्या लगता है कि रामलला पे जो ये राजनीति तेज हुई है वो कितनी सही है, कितना गलत है? क्या बीजेपी सच में अयोध्या को अपने नाम पे करने वाली है या फिर आपकी इसको लेकर क्या आप मन में क्या सोच रहे हैं, क्या है आपका जो भी विचार है, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज।